class 10th के हिंदी में कुछ इस तरीके से आपको आठवें नंबर पे रस लिखने को आते हैं, जिसमें दो दिया रहता है। आप चाहें तो हास्य रस लिख सकते हैं या फिर करुण रस। तो हास्य रस और करुण रस में आपको मिलते हैं दो नंबर। तो आज मैं आपको बताती हूँ कि हास्य रस और करुण रस लिखने का तरीका क्या होता है, किस तरीके से लिखा जाता है कि आपको बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर मिल सके। तो यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले हास्य रस कैसे लिखें। सबसे पहले हमें कॉपी मिलेगी तो यहाँ पे हम अनुक्रमांक एक एक शब्द लिख देंगे। अनुक्रमांक, नाम, कक्षा, दिनांक, वर्ग, दिन, विषय, सेट नंबर, यानी कि सारे प्रोसेस हम पूरा करने के बाद फिर हम पेज को ओपन करेंगे और यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमारे पेज आ जाएंगे। यहाँ पे हमें ब्लैक स्केल्स के से और स्केल्स की सहायता से हमें डबल लाइनिंग कर देनी है। अब यहाँ पे जैसे कि वो आठवें नंबर पे था तो हमें राइट करना है कि आठवें नंबर पे है ना, आप देख सकते हैं यहाँ पे आठवें। तो यहाँ पे लिखेंगे प्रश्न नंबर। ध्यान दीजिएगा ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि इसी से जो एग्जामिनर होते हैं आपके बोर्ड एग्जाम में नंबर देते हैं। प्रश्न नंबर आठवें स्थान पे है तो आठ का उत्तर आप इस तरीके से राइट कर लेंगे। अब यहाँ पे स्केल की सहायता से डबल लाइनिंग नीचे कर देंगे। तो ये यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पे नीचे हमें क्या लिखना है, हास्य रस, ठीक। तो यहाँ पे हमें क डाल देना है, क, और फिर एक साइड में लिखेंगे हम हास्य रस। दो दिया है हास्य रस और करुण रस। जो आपको करुण रस लिखना है तो करुण रस, हास्य लिखना है तो हास्य रस। तो इस तरीके से हम लिख देंगे हास्य रस। अब इसमें भी आपको डबल लाइनिंग कुछ इस तरीके से कर देना है कि ये देखने में बिल्कुल क्लीन लगे कि हाँ आपने कुछ राइट किया है। अगर आप इस तरीके से लिखते हैं तो जाके आपको बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर मिलते हैं। तो यहाँ पे इतना करने के बाद अब ये लाइनिंग आपको छोड़ देनी है। अब यहाँ से लिखना आपको स्टार्ट करना है। लिखेंगे हास्य रस का जो स्थायी भाव है क्या है? हास्य रस का स्थायी भाव हास्य है। अब ध्यान दीजिएगा, ये अगर आपकी लाइनिंग पूरी हो जाती है तो आपको यहाँ से नीचे राइट करना है। भाव हास्य। अगर आप चाहें तो इसे ब्लैक कलर से कर देंगे तो और अच्छा होगा। हास्य है, इतना हो गया। अब फिर परिभाषा लिखना है कि किसी व्यक्ति के विकृत रूप, आकार, वेशभूषा, इसे आप चाहें तो पूरा ब्लैक से कर सकते हैं, आदि को देखकर हृदय में, किसमें? हृदय में जो कौन सा भाव, तो यहाँ पे हो जाएगा विनोद, विनोद भाव उत्पन्न, ठीक है, होता है, उसे क्या कहते हैं? हास्य रस, हास्य रस कहा जाता है या फिर होता है। इस तरीके से आप लिख देंगे। याद रहे, अगर आपकी राइटिंग अच्छी नहीं है तो बीच में आपको पेन के एक एक बीच की दूरी कर देनी है, जिससे आपका जो राइटिंग होगी वो काफ़ी क्लीन दिखेगी। अब यहाँ पे क्या आता है, ये आपका परिभाषा फाइनल हो गया। परिभाषा क्या है कि हास्य रस का स्थायी भाव हास्य है। किसी व्यक्ति के विकृत रूप, आकार, वेशभूषा आदि को देखकर हृदय में जो विनोद भाव उत्पन्न होता है उसे हास्य रस कहा जाता है। ये हो गए आपके परिभाषा, ठीक है। अब यहाँ पे हम लिखेंगे उदाहरण, क्योंकि ये दिया है उदाहरण सहित परिभाषा लिखने को, तो हम लिखेंगे उदाहरण। तो यहाँ पे हम ब्लैक स्केच का ही प्रयोग करेंगे, दूसरा नहीं, ठीक। तो यहाँ पे लिखेंगे उदाहरण, एक साइड में फिर वही प्रोसेस करेंगे, डबल लाइनिंग कर देंगे, ये देखने में अच्छा लगे। फिर आपको क्या करना है, लिखना है उदाहरण हाथी। आप चाहें तो ब्लैक पेन का यूज कर सकते हैं मेन मेन पॉइंट पे। जैसी देह, हाथी जैसी देह, गेंडे जैसी चाल, तरबूजे सी खोपड़ी, खरबूजे से गाल। तो ये रहे आपके उदाहरण। बट आपको केवल परिभाषा और उदाहरण लिखना था। अगर आपको अच्छे नंबर पाना हो तो आप इसमें थोड़ा सा और नीचे, ये अगर आपके नीचे लाइनिंग बची हो तो आप यहाँ पे एक प्यारा सा राइट कर दीजिएगा, क्या, स्पष्टीकरण। यहाँ लिखिएगा स्पष्टीकरण। इससे जो एग्जामिनर होते हैं वो आपको आपके बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर देते हैं, क्योंकि इसका तीन प्रोसेस होता है, एक हास्य रस, उदाहरण और फिर होता है स्पष्टीकरण। स्पष्टीकरण में आपको क्या-क्या राइट करना है, तो सबसे पहले आप लिखेंगे स्थायी भाव। आखिर नीचे पेज तो बच ही जाएगा, फिर आप लिखेंगे तो इस पर कोई एडजस्ट हो नहीं पाएंगे, इसलिए आपको पूरे अपने पेज ख़त्म ही कर डालने हैं। ये आपका फर्स्ट पे रहा। अब सेकेंड पे आता है विभाव। ठीक, तो हम सबसे पहले लिख लेते हैं कि स्थायी भाव क्या है, तो हास है। आपको अलग से नहीं पढ़ना है, सारा आपके इसी हास्य रस की परिभाषा में ही है। विभाव में क आ जाएगा आपका आलंबन। ठीक है, इसमें भी दो रूप होते हैं, एक विकृत व्यक्ति, ठीक है, और फिर ख में रहेगा आपका उद्दीपन। उद्दीपन में रहेंगे विचित्र वेशभूषा।
ठीक है, इतना हो गया। अब नीचे आते हैं, जो आपका तीसरे नंबर पे रहेगा वो होगा अनुभाव। इसमें लिखना है आपको हासना। ठीक है, और फिर सबसे लास्ट है चौथे नंबर पे संचारी भाव, जिसमें आते हैं हर्ष, चपलता आदि। देखिए, अगर आप इस तरीके से बोर्ड एग्जाम में राइट करते हैं अपने हास्य रस, तो आपको पूरे पूरे नंबर मिलेंगे, एक भी नंबर नहीं कटेगा, क्योंकि देखिए ये देखने में भी पूरे सुंदर लग रहा है और आपका जो पेज है पूरा एक ही क्वेश्चन से ये आपका पेज भर गया। देखिए यहाँ पे प्रश्न नंबर आठ का उत्तर डाल लीजिएगा। हास्य रस, हास्य रस का स्थायी भाव हास्य है। किसी व्यक्ति के विकृत रूप, आकार, वेशभूषा आदि को देखकर हृदय में जो विनोद भाव उत्पन्न होता है उसे हास्य रस कहा जाता है। उदाहरण है हाथी जैसी देह, गेंडे जैसी चाल, तरबूज जैसी खोपड़ी, खरबूजे से गाल। स्पष्टीकरण लिख लीजिएगा। पहला स्थायी भाव में हास्य, दूसरा विभाव में आलम्बन विकृत व्यक्ति, ख में उद्दीपन विचित्र वेशभूषा, तीसरा अनुभाव में हासना और चौथा संचारी भाव हर्ष चपलता आदि। इस तरीके से अगर आप लिखेंगे तो आपका एक भी नंबर नहीं कटेगा और एग्जामिनर खुश होकर आपको पूरे के पूरे नंबर आपके बोर्ड एग्जाम में दे देंगे।